नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel help Aapki में। दोस्तों, राजस्थान में स्थित नागौर डिस्ट्रिक्ट में एक मंदिर है जो बुटाटी गांव में बसा हुआ है। इस मंदिर में जो भी लकवे से पीड़ित व्यक्ति आते हैं वो सात दिनों में ठीक हो जाते हैं। ये बहुत आश्चर्यचकित बात है, चमत्कारी बात है कि ये सिर्फ सात दिन रुकने से कैसे ठीक हो जाते हैं। तो हमने विस्तृत रूप से यहाँ जाना है कि इस मंदिर में आखिर व्यक्ति सात दिनों में लकवे से पीड़ित व्यक्ति ठीक कैसे हो जाते हैं। यहाँ पर इलाज के नाम पर न तो कोई डॉक्टर है, न कोई दवा देने वाला है, न कोई मालिश करने वाला है। यहाँ पर सिर्फ सात दिन रुकना होता है और मंदिर की सुबह शाम की आरती में शामिल होना होता है। उस आरती में बबूत लगानी होती है मरीज के शरीर के ऊपर और भव्य ज्योत के दर्शन करने के मात्र से ही व्यक्ति बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। हमने कई व्यक्तियों से जाना है कि वो बोल रहे हैं कि हम बिल्कुल सात दिन रुके हैं और सात दिन में हमें आराम आया है। कुछ व्यक्ति बता रहे हैं कि हमें फिफ्टी परसेंट आराम आया है। और इसका एड्रेस मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये विलेज बुटाटी में है और तहसील डेगाना और डिस्ट्रिक्ट नागौर है और यहाँ के रेलवे स्टेशन भी मैंने दिखाए हैं। ये जो जोत अभी मैं दिखा रहा हूँ, इसी चमत्कारी जोत को देखकर यहाँ के जो भी लकवे से पेशेंट आते हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके घर परिवार में या गांव में कोई भी लकवे से पीड़ित व्यक्ति है तो उनको एक बार यहाँ ज़रूर भेजें, क्योंकि हो सकता है आपको भी फ़ायदा हो जाए। क्योंकि सौ में से जब नब्बे परसेंट लोगों को फ़ायदा हो रहा है तो हो सकता है आपके भी किस्मत चमक जाए। क्योंकि हमने इलाज के नाम पर बहुत सारे डॉक्टरों के चक्कर काट लिए और फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो एक बार यहाँ पर आने की कोशिश करने में कोई शर्म की बात नहीं है। फिर इस मंदिर की तरफ से, ट्रस्ट की तरफ से जो भी पेशेंट यहाँ आते हैं और पेशेंटों के साथ जो व्यक्ति आते हैं, उनके लिए रहने की, खाने की, पीने की सब कुछ व्यवस्था फ्री में है। आपसे यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई फीस नहीं ली जाती है। आपको यहाँ पर बर्तन, सोने के लिए गद्दे, नहाने धोने के लिए बाल्टियाँ और रूम बिल्कुल फ्री में दिया जाता है। मंदिर के अलावा पेमेंट वाले रूम भी है। अगर किसी को ज़्यादा फैसिलिटी चाहिए तो उस पेमेंट वाले रूम में रह सकते हैं, लेकिन उनका किराया लगता है, वो बाहर गेस्ट हाउस बने हुए। इस मंदिर में अब तक हमने कई लोगों से पूछताछ की है। आप मेरे और वीडियो देख सकते हैं, उनमें मैंने बहुत सारे लोगों से पूछताछ की है। तो उसमें यही लोगों का बोलना है कि हम लकवा हुआ तुरंत आए और सात दिन रुके, हमें फ़ायदा हुआ।
कई लोगों ने बोला कि हम चार साल पाँच साल बाद में आए, लेकिन थोड़ा बहुत आराम हमारे को भी मिला है। तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब इतनी भीड़ यहाँ इकट्ठी हो रही है और सभी लकवे के पेशेंट यहाँ इकट्ठे हो रहे हैं, तो कुछ न कुछ चमत्कार तो ज़रूर है इस मंदिर में दोस्तों। हालांकि आज के टाइम में कलयुग का टाइम है, चमत्कार, ढोंग, अंधविश्वास को नहीं मान रहे हैं, लेकिन इस चीज़ को आपको मानना पड़ेगा, क्योंकि लाइव व्यक्ति जब खुद अपनी जबान से बता रहा है कि मैं ऐसे आया हूँ, ऐसे ठीक हुआ हूँ, और आप देख रहे हो कि तमाम यहाँ पर जितने भी लोग हैं किसी न किसी प्रकार का इनको लकवा है और ये फ़ायदा ले रहे हैं। हाँ, हो सकता है कि सौ में से दस परसेंट लोगों को फ़ायदा नहीं हुआ है, लेकिन लगा कुछ नहीं उनका, उनका सिर्फ किराया लगा है। रहने खाने की व्यवस्था आपको फ्री में दी गई है। यहाँ पर बहुत सारे रूम है, रूम के अलावा ये हॉल है बड़े बड़े, तो इसमें आप रेस्ट कर सकते हो सात दिनों के लिए। बिल्कुल मिडिल परिवार की तरह रहना होगा। आपको वीआईपी की फैसिलिटी चाहिए तो आपको बाहर पेमेंट वाले गेस्ट रूमों में रहना होगा। और मंदिर आपसे यहाँ पर किसी भी प्रकार की न तो कोई रजिस्ट्रेशन करवाता है न कुछ और। आप जिस दिन आओगे कार्यालय ऑफिस में अपना नाम पता लिखवा दो, ताकि कोई मिलने आए तो हम आसानी से उसको ढूंढ के बता दें, क्योंकि काफ़ी भीड़ होती है। मान लो आप यहाँ आ गए और कोई आपके परिवार वाला मिलने आए तो कार्यालय ऑफिस से पता करके आपसे मिल सकता है। दोस्तों, यहाँ पर आने के लिए बस सेवा और रेल सेवा दोनों ही उपलब्ध है। रेल सेवा जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, रेण स्टेशन सबसे नज़दीक यहाँ होता है और रेण स्टेशन से उतरने के बाद आप आसानी से बुटाटी में आ सकते हो। बुटाटी आने का एक ही फ़ायदा है कि लकवे से पेशेंट जो भी पीड़ित है वो ठीक हो रहा है। आप ट्राई करो, आप आके देखो और अपने दोस्तों या व्यक्तियों को बताओ, क्योंकि जितनी भीड़ है, भीड़ इतनी जब इकट्ठी हो रही है तो कुछ न कुछ कारण तो ज़रूर है यहाँ लकवे के इलाज हो रहा है। तो दोस्तों, मेरे और भी वीडियो है, उनमें मैंने लोगों को इंटरव्यू लिए। आज का जो वीडियो है ये आरती के टाइम में मैंने बनाया। ये आरती में बहुत सारी भीड़ थी तो लोगों को बात करने का टाइम नहीं था, इसलिए मैंने पूरी शूटिंग करके वैसे ही दिखाया कि जब इतनी भीड़ आ रही है, विदेशों से लोग आ रहे हैं, तो आप भी आइए, अपने परिवारजनों को बताइए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति आए वो आसानी से ठीक हो जाए और अपना फ़ायदा ले सके। दोस्तों, मेरा यही कहना है, आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, कमेंट भी करें अगर कोई आपको तकलीफ़ है तो। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय butati dham, छः चतुर्दशी। महाराज।